अभी हम लोग टेक्सबुक पेज नंबर 26 पे जो फोर नंबर की एक्सिसाइज है वो सॉल करेंगे देखो फॉर्स कोश्चिन क्या है सब्ट्रेट देखो उसमें फॉर एक्जांबल्स है फॉर्स कोश्चिन में चुलों मुद बैवन हम लोग एक्जांपल सॉल करता है देखो 2-1 1 3-2 1 4-3 1 7-4 3 1-1 0 अभी देखो 7-6 1 6-5 1 5-2 3 4-3 1 3-1 2 अभी थोर्ड एंट फॉर्ट नंबर का एक्जांपल सॉल करते हम लोग देखो 5-4 1 2-2 0 3-1 3-1 2 9-7 2 5-3 2 अभी देखो 6-5 1 7-0 7 9-4 5 8-7 1 3-2 1 अभी देखो तो मुते हैं क्या है Question No 2 है Arrange Vertically and Subtract हमें vertically arrangement करनी है फिर subtraction करनी है vertically मतनब क्या एक के नीचे एक numbers लिखना फिर single single digit सब्ट्रेट करना है तो चलो फर्स रिजम्बन सब्सक्राइब करते हम लोग देखो 13,908 माइनस अभी देखो यह 4 डिजिट है तो यह टूप कहाँ पर आएगा 3 के निचे ओके यह प्लेस बहुत इंपोर्टन्ट है देखो 5 बराबबर यहाँ पर आया यूनिट स्प्लेस पर अभी देखो 8 माइनस पाइउ 3 0 माइनस 0 9 माइनस 7 2 3 माइनस 2 1 अभी 1 में से कुछ भी नहीं सब्टेट करना है तो 1 बेसे का बेसे ही आएगा ओके अभी देखो सेकने बगे एग्जांपल 23,457 माइनस अभी देखो 346 है तिर का पे आना चाहिए 100 स्प्लेस पे 4 10 स्प्लेस पे 6 यूनिट स्प्लेस पे अभी देखो 7 माइनस 6 1 5 माइनस 4 1 4 माइनस 3 1 अभी देखो 3 के नीचे एक भी नंबर नहीं है तो 3 में से कुछ भी नहीं सब्टेट करना है हमें तो 3 बेसे का भी साहिए आएगा अभी देखो 2 में से भी कुछ भी नहीं सब्टेट करना है हमें 2 बेसे का भी साहिए आएगा ओके यह हुआ हमारा आंसर अभी चलो 3rd और 4th एक्जेंबल साहर करते हम लो 85,679 माइनास अभी देखो यह भी 5 डिजिट है तो बराबर देखो 7 एट के निचे है आएगा 74,056 अभी देखो 9-6,3 7-5,2 6-0,6 5-4,1 8-7,1 अभी चलो लास्ट एजेंबल साहर करते हम लो 69,876 माइनास देखो 5 डिजिट है बराबर अभी देखो 5,6 के निचे है आएगा माइनास 54,321 6-1 5 7-2 5 8-3 5 9-4 5 6-5 6-5 1 ओके देखो पलेशे बहुत इंपोर्टेंट है कि कौनसा नॉमबर कहां पर आएगा अपलो पलेशे अच्चे से देनाने तो आपका आणसर राउं हो जायेगा ओके पलेशे पर जो नॉमबर्स है वो अच्चे से देना निताब का अंसर रॉंग हो जाएगा ओके तेंक यू